दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमेशा एक दूसरे की मदद किया करते हैं। इनमें से कुछ बताते हैं, कुछ जताते हैं और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं वो ना कभी बताएंगे ना कभी जताएंगे। Hi friends, this is Rounak sir and I welcome all of you to my channel Aalsi Engineer. दोस्तों, आज हम हायर Mathematics के एक ऐसे फंक्शन के बारे में बात करने जा रहे हैं जो इतना हेल्पफुल है बट कभी ना वो बताएगा ना वो जताएगा। जी हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ बीटा फंक्शंस के बारे में। आज हम लोग देखेंगे Beta Function के स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज क्या होते हैं और उनके ऊपर आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट सम्स जो कि हायर Mathematics में हम लोगों के लिए बहुत यूजफुल रहेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरी कुछ एनालॉजीज के साथ। तो ये जो Beta Function है ना, ये हमें हायर Mathematics में जो कॉम्प्लेक्स वाले इंटीग्रेशंस रहते हैं ना, इनको सॉल्व करने में बहुत मदद करता है। वैसे भी इसका बहुत पुराना रिश्ता है गैमा फंक्शन के साथ, जिसका वीडियो ऑलरेडी आ चुका है। अब तक आपने गैमा फंक्शन का वीडियो नहीं देखा है तो जाइए फटाफट डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है और वीडियो देख के वापस आ जाइएगा। अब Beta Function सीखना है तो कुछ फॉर्मूले रिलेटेड टू बीटा फंक्शंस पता होने चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं फॉर्मूलाज के साथ। ऑलरेडी मैंने कुछ चीज़ें बोर्ड पे लिखी है, मैं बस आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ, राइट। चलिए तो देखिए, beta of m comma n is equal to integration. देखो इंटीग्रेशन का sign and you have to remember आपकी इंटीग्रेशन की जो रेंज है वो है जीरो से लेके वन। जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला गैमा फंक्शन में हम लोगों ने देखा था वहाँ पे रेंज थी जीरो से लेके इन्फिनिटी, बट यहाँ पे रेंज है आपकी जीरो से लेके one. You have to remember this. और दो टर्म्स आपको हमेशा दिखाई देंगे स्टैंडर्ड फॉर्मूला में, एक है वेरिएबल और दूसरा है one minus variable. So x और वन माइनस एक्स के एलिमेंट्स आपको हमेशा दिखाई देंगे। अब देखिए यहाँ पे बीटा के अंदर आपके दो एलिमेंट्स, एक है m और दूसरा है n। तो हमेशा याद रखना ब्रैकेट में बड़े भाई होते हैं और जब फॉर्मूला ओपनिंग की बारी आती है तो काम करते हैं छोटे भाई। तो जब भी आप फॉर्मूला इंटीग्रेशन का ओपन अप करोगे you will always find that आपको छोटे भाइयों के साथ डील करना पड़ेगा, फिर जाके आपके आंसर्स आएंगे। होल्ड ऑन, मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाता हूँ, आप मुझे ज़रूर हेल्प कीजिएगा। If I am dealing with this, can you please help me, आपका आंसर क्या आना चाहिए। देखो बेसिक चीज़ों में तो आपने बिल्कुल नहीं डरना है। जीरो से लेके वन वाला एलिमेंट फिक्स है, एक रहेगा x और दूसरा रहेगा वन माइनस एक्स, ये भी एलिमेंट आपका फिक्स है अलॉन्ग विद डी एक्स। अब मज़ा आएगा जब आप इनके ऊपर काम करोगे। जैसे मैंने बोला कि ब्रैकेट में बड़े भाई है तो थ्री जो है वो किसका बड़ा भाई है, ऑब्वियसली छोटा भाई टू होगा, और यहाँ पे फाइव का छोटा भाई रहेगा आपका फोर। सो सिंपल है दोस्त, आप लोग ऑटोमेटिकली इसके ऊपर काम कर सकते हो। होल्ड ऑन, एक और मैं सम आपको दिखाता हूँ।
Let's have five and one minus x raise to one by two. चलो आप मुझे बताइए रेंज सही है, x की टर्म है, वन माइनस एक्स की टर्म है। अब आप मुझे बताइए जब आंसर्स की बारी आएगी तो आपका आंसर क्या आएगा? चलिए बताइए ना फटाफट। मैंने बोला था फील्ड में हमेशा छोटे भाई रहते हैं और ब्रैकेट में हमेशा बड़े भाई रहते हैं, तो पाँच का बड़ा भाई लिख दीजिएगा सिक्स और हाफ का बड़ा भाई प्लस वन ऐड करिए यार, तो हाफ में प्लस वन ऐड किया तो you'll get your answer as to be three by two. भाई कैसे भी दिखे, ये रहा हम लोगों का Beta Function का फॉर्मूला का explanation. I hope the idea behind it is clear. अब देखो पहला फॉर्मूला तो क्लियर हो गया, दूसरे फॉर्मूला में मैंने कुछ बताने की ज़रूरत ही नहीं है। m और n जो है वो इंटरचेंजेबल है, कम्यूटेटिव है। इसका मतलब है कि m और n आप रिप्लेस कर सकते हो। Beta of three comma five can be written as beta of five comma three. So किसी भी तरीके से आप इसको उल्टा पुल्टा करके लिख सकते हो। That is what your formula number two जो है वो हमें सजेस्ट कर रहा है, राइट right? अब अब जैसे ज़ीरो से लेके वन वाला कोई फॉर्मूला बनाए ना दोस्तों, वैसे ही आपको और दो तरीके के फॉर्मूलाज पिक्चर में आ सकते हैं। मैं बताता हूँ। एक है ज़ीरो से लेके पाई बाई टू। अब ये कब हो, यूज़ होगा आपको पाई बाई टू आने के बाद ही पता चला होगा। Sine raise to p theta cos raise to q theta, मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जब आएंगे तब आपको जो है वो ज़ीरो से लेके पाई बाई टू रेंज लेके कोई standard formula related to beta function मिलेगा। अब देखिए आंसर किस तरीके से आता है। स्टैंडर्ड के हिसाब से मुझे बताइए, जो अगर मैं फिलहाल रेंज दिमाग में ना रखूँ, पी और क्यू को दिमाग में रखूँ, तो Beta Function में आपको पता है ब्रैकेट में बड़े भाई होने चाहिए, तो यहाँ पे आना चाहिए था पी प्लस वन और यहाँ पे आना चाहिए था क्यू प्लस वन, करेक्ट है। अब जबकि यहाँ तक आ गए, अब इस केस में आपको एक्स्ट्रा एलिमेंट जो याद रखने वो ये है कि बाहर देना है हाफ और इन दोनों का भी करना है आपको half, and this clearly indicates your formula number three जो आपको याद रखना पड़ेगा। I repeat sir, फिर हम लोग तो कंफ्यूज हो गए, पहला वाला यूज़ करें, तीसरा वाला यूज़ करें और आगे जो भी है कौन सा वाला फॉर्मूला यूज़ करें। तो let me tell you something, जब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की बारी आएंगी तभी हम लोग फॉर्मूला नंबर थ्री को एंट्री देंगे, तब तक हमारे लिए जो बेसिक फोकस रहेगा वो फॉर्मूला नंबर वन पे ही रहेगा, करेक्ट है। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है फॉर्मूला नंबर फोर, जिसको याद रखने के लिए भी हम लोगों को थोड़ा और दिमाग लगाना पड़ेगा। Beta of m comma comma n. देखिए स्टैंडर्ड फॉर्मूला में रेंज कितनी थी, जीरो से लेके वन। उसके बाद जो हम लोगों ने ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला देखा उसमें क्या रेंज थी, जीरो से लेके पाई बाई टू। अब ये जो बीटा एम कॉमा एन है बहुत कम यूज होने वाला फॉर्मूला है, बट बहुत इंटरेस्टिंग है। पहला ही झटका यहाँ पे रेंज देखो कितनी होगी, जीरो से लेके इन्फिनिटी हुई। अब एक एलिमेंट x का ठीक था, यहाँ पे हम लोग क्या लिखते थे वन माइनस एक्स, लेकिन यहाँ पे डिवीजन में आपको Denominator में आपको लिखना है वन प्लस एक्स वाला element. When you write this, तो यहाँ पे तो m के लिए सही था, m minus one छोटा भाई, बट नीचे गड़बड़ी होने वाली है। M और n का एडिशन दिखता है, कुछ अजीब सा फॉर्मूला है। You have to remember this formula. जब भी कभी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कोई टर्म्स x की इस तरीके से आपको दिखाई दे, तब आप Beta Function में इनको कन्वर्ट कर सकते हो। तो देखो दोस्तों, तीन बेसिक वर्जन्स के ऊपर आपको काम करना है। This is first, this is सबसे इंपॉर्टेंट is पहला formula. Then there is trigonometric functions आए तो, और अगर कोई न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का सेटअप आए और रेंज जीरो से लेकर इन्फिनिटी दिखाई दे रही है तो आप फॉर्मूला नंबर फोर के लिए जा सकते हो। अब इन सारे फॉर्मूलाज के साथ साथ जो सबसे क्लोज रिलेशन Beta Function का है वो है गामा फंक्शन के साथ। आप देख सकते हो यहाँ पे beta of m comma n को डायरेक्टली गामा में कन्वर्जन करना जो है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। That is gamma m gamma n upon gamma of कितना लिखा हुआ है m plus n. So very simple दोस्तों, आपको बस कन्वर्जन सही से लाना है। For example if I am dealing with this beta of three comma five, I should be writing this as to be in terms of gamma, gamma three, gamma five upon gamma of three plus five. That would simply lead to gamma three. आप सब सबको पता है, नहीं पता है तो प्रीवियस वीडियो में मैंने ये ऑलरेडी सिखाया हुआ है गामा फंक्शन के, और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैं बोल रहा हूँ आपको, गामा थ्री को आप डायरेक्टली लिख सकते हो छोटा भाई का फैक्टोरियल, वैसे ही गामा फाइव को आप लिख सकते हो छोटा भाई का factorial, and then gamma eight को आप लिख सकते हो छोटे भाई का factorial. So two factorial, four factorial और यहाँ पे गामा एट का आ गया सेवन फैक्टोरियल। अब बस भाई इनको सिंप्लीफाई कीजिएगा और जो भी आंसर आएगा that would be your final answer. I hope आपका डायरेक्टली जो नंबर्स में आंसर आ रहा है वो कब आ रहा है, जब आप पूरा कैलकुलेशन करके आंसर Beta Function में लेके आ रहे हो आ रहे हो और ये Beta Function बाद में गामा में कन्वर्ट होके आपको न्यूमेरिकल वैल्यू दे रहा है। सिंपल। अब जाते हैं लास्ट वाला फॉर्मूला जो कि बहुत कम यूज होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, you will always find इस तरीके के sum. So pi upon sine p, pi के लिए अगर हम लोगों को काम करना है तो there is a standard formula that is, ये देखो यहाँ पे पाई के लिए यहाँ पे पी की टर्म आपको दिखाई दे रही है। So gamma p gamma of one minus p. So this is a standard formula that you just have to remember. In case अगर कहीं पे लगा तो हम लोग इसको जरूर यूज करेंगे। सो, मेरे हिसाब से if you look at this, मेरे हिसाब से बीटा और गामा का जो रिलेशनशिप है वो आपको पता होना चाहिए। और जो तीन फॉर्मूले हम लोगों ने डिस्कस किए, पहला स्टैंडर्ड सब जगह पे यूज होने वाला फॉर्मूला, दूसरा जब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस रहेंगे तब यूज होने वाला formula, and the final one जहां पे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का कॉम्बिनेशन रहेगा वो वाला फॉर्मूला, राइट right? तो चलिए इस केस में आपने एक और अच्छी चीज़ हमेशा याद रखनी वो ये है कि देखो जैसे गामा फंक्शन का एक अल्ट्रा सेलिंग पॉइंट था जहां पे e to the power minus variable वाली टर्म आना ज़रूरी था, वैसे ही इस फॉर्मूला को अगर आप एकदम सही से देखोगे तो x की टर्म तो है ही है। It is important that you always get This version one minus something वाला वर्जन जो है वो आपका हमेशा आना चाहिए, वो रहेगा आपका लीड जहां से आप हमेशा किसी भी सम को सॉल्व करने की कोशिश करोगे। वन माइनस वेरिएबल जनरेट करना है, as simple as that. There should be one at any cost with minus sign and variable. तो चलिए शुरुआत करते हैं अब कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स के साथ। चलिए शुरुआत करते हैं सम नंबर वन के साथ। इंटीग्रेशन की रेंज देखिए, जीरो से लेके दिया हुआ है वन, x का क्यूब लिखा हुआ है और वन माइनस रूट एक्स का रेस्ट टू दिया हुआ है हम लोगों को फाइव। अब मुझे बताइए, ये तो रेंज के हिसाब से भी और दो एलिमेंट्स के हिसाब से भी आपके स्टैंडर्ड फॉर्मूला के साथ मैच होता है। अब सवाल क्या है, ये फॉर्मूला अगर यहाँ पे मुझे इंप्लीमेंट करना है तो एक चीज़ के बारे में हम लोगों को ख्याल रखना पड़ेगा, there should be one minus only variable, root variable, variable का क्यूब, वेरिएबल का स्क्वायर, ऐसा है कुछ नहीं चलेगा। तो यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम हुई, यहाँ पे रूट दिया हुआ है जो हमें नहीं चाहिए। तो सिंपल है, आपको यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा, रूट एक्स को बोलना होगा कि भाई साहब आप हो मेरे लिए t। इसका फायदा मुझे क्या हुआ, आप देखिए रूट एक्स हटेगा तो यहाँ पे वन माइनस टी मतलब वन माइनस वेरिएबल मिलना शुरू हो गया ना, तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला में कन्वर्जन हम लोगों का हो सकता है। सो, अब स्क्वायरिंग बोथ the sides करोगे तो x is equal to हो जाएगा टी स्क्वायर, x का डेरिवेटिव आता है, सॉरी x का डेरिवेटिव जो आएगा that would be d x, और टी स्क्वायर का जो डेरिवेटिव आएगा वो आएगा आपका two t d t. I hope it is clear to you. अब आप मुझे बताइए, dx का सब्स्टिट्यूशन आपके पास है, x का सब्स्टिट्यूशन आपके पास है, है ना। अब इतने सारे सब्स्टिट्यूशंस के बाद क्यों ना हम लोग ये जो सब्स्टिट्यूशन के साथ साथ रेंज भी चेंज करें। रेंज चेंज करने का फंडा तो मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, x और t। पहले आप मुझे x का रेंज बताइए, बहुत सिंपल है। x का रेंज ऑलरेडी दिया हुआ है, जीरो से लेके कितना दिया हुआ है, वन है कि नहीं। अब आप मुझे बताइए, जब x की वैल्यू आप जीरो सब्स्टिट्यूट करोगे, कहीं पे भी करिए, तो आपको यहाँ पे t की वैल्यू मिलेगी जीरो, सही है ना। अब जब x की वैल्यू वन सब्स्टिट्यूट करोगे तो t square is equal to one, मतलब t की वैल्यू कितनी हुई वन। तो इसका मतलब ये है कि रेंज जब x की जीरो से वन रहती है तब t का रेंज भी कितना आ रहा है, फॉर्चुनेटली जीरो से लेके वन आ रहा है। तो अब जबकि हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं, क्यों ना हम लोग डायरेक्टली अब इस ब्लू कलर के क्वेश्चन में सब्स्टिट्यूशंस कर दे। जीरो से लेके वन हो जाएगा दोस्त, x का क्यूब। अब x की जगह पे मुझे पता है टी स्क्वायर सब्स्टिट्यूट करना है, भाई का क्या करना पड़ेगा आपको, क्यूब। सो टी स्क्वायर का क्या हुआ दोस्त, क्यूब हुआ। अब उसके साथ वन माइनस रूट एक्स की जगह पे t substitute किया हुआ है, raise to five and d x की जगह पे आएगा मेरे दोस्त टू टी, और यहाँ पे हो गया डी टी। क्लियर। अब आप मुझे बताइए, यहां तक आने के बाद आप टू को तो बाहर ले ही सकते हो, तो टू अगर आपका बाहर आया तो जीरो से लेके वन में t raise to six, correct, One minus t raise to five और यहाँ पे टी और डी टी, तो टोटल कुल मिला के जीरो से लेके one with two out, you'll get this as to be t raise to seven हो जाएगा और ये one minus t raise to five हो जाएगा। क्यों हो गया ना, समझ आया ना आपको? अब तो ये तो आपका स्टैंडर्ड फॉर्मूला हुआ। तो आपको फाइनल आंसर में पता है बीटा ऑफ क्या आना चाहिए था, बीटा ऑफ अंदर हमेशा ब्रैकेट में होने चाहिए बड़े भाई। तो हुआ सेवन का एट और फाइव का कितना हुआ दोस्त, सिक्स। आया समझ में? सो पहले तो हम लोगों ने जो भी सवाल दिया था उसका बीटा में कन्वर्जन किया। अब बीटा के बाद अब बात आती है गामा में कन्वर्जन करने की, तो मैं कर ही देता हूँ दोस्त, आपको तो बहुत अच्छा लगेगा। Two gamma eight gamma six upon gamma of eight plus कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। Just you just have to simplify this, मैं आपको थोड़ा सा हेल्प कर लेता हूँ। Two into this would be seven factorial, this would be five factorial, आप सबको पता ही है। अब ये फोर्टीन का आप लोगों ने जब लिखोगे तब छोटा भाई का फैक्टोरियल वर्जन होता है गामा का, so thirteen factorial. So just simplify this और जो भी आएगा दोस्त वो आपका फाइनल आंसर रहेगा। I hope the idea is clear. इसका जो फाइनल आंसर आ रहा है फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में कैलकुलेट करके भेज दीजिएगा, राइट। तो ये हुआ पहला सम। जाते दूसरे सम के पास। अब दूसरे सम में तो पहले हम लोगों को रेंज में ही गड़बड़ी दिखाई दे रही है, जीरो से लेके लिखा हुआ है टू, जो कि वैलिड ही नहीं है अभी तो फिलहाल। एक्स की टर्म है और उसके साथ एट माइनस एक्स क्यूब की टर्म है। अब मुझे बताओ ना ट्रिग्नोमेट्री है तो ये फॉर्मूला नहीं बनता है, रेंज के हिसाब से ये फॉर्मूला नहीं बनता है, तो बनता है तो x और वन माइनस एक्स वाला फॉर्मेट यहाँ पे भी हम लोगों का आना चाहिए। बट गड़बड़ी ये है कि एट एनी कॉस्ट मुझे वन माइनस वेरिएबल यहाँ पे बनाना ज़रूरी है, तो इसके लिए मुझे कुछ ना कुछ तो दिमाग लगाना पड़ेगा। तो देखो मैं किस तरीके से दिमाग लगा रहा हूँ। यहाँ पे मुझे ये एट को हटाना पड़ेगा, आप समझ रहे हो ना। अब मुझे बताइए ब्रैकेट से एट कब हटता है, कब हटता है? जब इसके बाजू वाले टर्म में भी कौन हो, एट हो, तो एट और एट कॉमन निकल के एट की टर्म हट सकती है। तो भाई मेरे हिसाब से एक्स क्यूब जो भी आपका ये टर्म है उसको आप एट टी अगर सब्स्टिट्यूट करो तो थोड़ा सा ओरली देखते क्या होगा। एक्स क्यूब हट गया, जगह पे आया एट टी, एट और एट बाहर आया तो बचा क्या, one minus t, one minus variable जीत गए। समझ में आया किस तरीके से, किस होशियारी से हम लोग यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन वाला गेम खेल रहे हैं। अब मुझे बताइए अगर एक्स क्यूब का वैल्यू एट टी है तो क्यूब रूट अगर मैंने लिया तो एट टी का हो जाएगा क्यूब रूट, सही है ना। तो x is equal to eight का क्यूब रूट का वैल्यू अब सबको पता है comes out to be two, और टी रेस टू कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, यहाँ पे वन बाय थ्री हो जाएगा। अब अगर ये x का वैल्यू है तो डायरेक्टली आप dx भी तो लिख ही सकते हो, तो dx का जो आपका वैल्यू रहेगा वो रहेगा टू एज it is. कुछ पता है आपको x raise to N के डेरिवेटिव का आंसर जो है वो क्या आता है? मैं यहाँ पे रफली कर लेता हूँ आपके लिए। X raise to N के डेरिवेटिव का आंसर रहता है धक्का मारो स्ट्रेटेजी के हिसाब से n x raise to n minus one. With the similar strategy this would now look like one by three t raised to one by three minus one, इसका मतलब है टू बाई थ्री दिखाई देगा और t raised to minus two by three हो जाएगा और साथ में आएगा dt। ये रहा आपका dx का सब्स्टिट्यूशन। तो अब देखो x का सब्स्टिट्यूशन है, x cube का सब्स्टिट्यूशन है और dx का भी हम लोगों के पास प्यारा सा सब्स्टिट्यूशन है। अब जो भी हो भाई, बॉक्स भी तो करना ज़रूरी है, रेंज का कन्वर्जन बहुत ज़रूरी है जो कि मैं करने जा रहा हूँ, आप सपोर्ट कीजिएगा। X और tx का रेंज जीरो से लेके टू दिया हुआ है तो ली ले लीजिए कोई भी सम, जैसे पहली सब्स्टिट्यूशन की टर्म ले लेता हूँ मैं, अगर मैंने इसकी जगह पे जीरो सब्स्टिट्यूट किया तो जीरो बाई एट होता है जीरो, तो t का वैल्यू तो ऑफिशियली आपको जीरो ही मिलेगा। अब अगर मैं x की जगह पे टू सब्स्टिट्यूट करूँ तो टू का क्यूब होता है एट, एट एट यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा और t का वैल्यू सिर्फ और सिर्फ क्या मिल जाएगा, वन। क्यों मजा आया ना? अब देखिए रेंज भी हमें जो चाहिए था उसी तरीके से हुआ। Luckily we got our range as to be zero से लेके वन। तो अब देखिए दोस्तों पूरा का पूरा फॉर्मेट अगर मैं रिप्लेस कर दूं तो जीरो से लेके वन होना है, x की जगह पे two into t raise to one by three होना है, आप समझ रहे हो ना। अब इन्हीं के साथ साथ ये सब्स्टिट्यूशन के बाद हमें एट माइनस एक्स क्यूब में एट माइनस एक्स क्यूब की जगह पे मेरे दोस्त क्या सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, एक्स क्यूब की जगह पे एट टी सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, raise to three raise to one by three and सबसे मजेदार चीज डी एक्स की जगह पे सब्स्टिट्यूशन होगा जो कि होगा two by three t raise to minus two by three. I know थोड़ा सा अजीब सा दिख रहा है, कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है, बट देखो तो आप जब कैलकुलेशन करोगे हम लोग आएंगे सही जगह पे आएंगे। ये टू बाहर आया, उसके साथ साथ आप ये टू भी बाहर लो, बाई थ्री को भी बाहर लो, राइट। जीरो से लेके one t raise to one by three और साथ में ये t raise to minus two by three लिख देता हूँ। इन दोनों में से आपका एट जो है वो कॉमन आता है, लेकिन साथ में पावर भी तो लेके आएगा। So eight raise to one by three हुआ, बचा क्या वन माइनस टी और रेस टू यहाँ पे हो गया वन बाई थ्री और डी टी। तो चलो फटाफट बताओ, ये तो हुआ आपका फोर बाई थ्री, एट का क्यूब रूट किया तो आपको पता है answer comes out to be two. ये जीरो से लेके वन में t raise to one by three minus two by three minus one by three आएगा, one minus t one by three और यहाँ पे रहेगा d t. So in all you get eight by three, correct. Beta function तो ऑटोमेटिकली इंप्लीमेंट हो रहा है भाई, बड़े भाई के हिसाब से तो कर लेते हैं। आपको मिलेगा minus one by three plus one, बड़ा भाई एलिमेंट डायरेक्टली लिख देता हूँ, one by three plus one add करके लिख देता हूँ, तो आपका answer in this case comes out to be eight by three beta of comes out to be two by three comma four by three. आपको चाहिए तो आप इसमें इनको ग्यामा फंक्शन में लिखने की पूरी कोशिश कर सकते हो, that is gamma of two by three Gamma of four by three upon gamma of two by three plus four by three, और जितना हो सके उतना सिंप्लीफाई कीजिए and you are done with the sum. किस तरीके से होशियारी से एक्स क्यूब को हम लोगों ने एट्टी सब्स्टिट्यूट किया, ये आपको समझना ज़रूरी था। चलिए आगे बढ़ते हैं सम नंबर थ्री के साथ। जीरो से लेके two a x raise to seven by two and two a minus x raise to minus half d x दिया हुआ है। अब x की टर्म भी है और कोई फंक्शन है या फिर टर्म है जो कि वन माइनस एक्स में कन्वर्ट करनी पड़ेगी ओरिजिनल फर्स्ट फॉर्मूला के साथ मैचअप करने के लिए। तो किस तरीके से मैचअप करोगे, यहाँ से टू ए भाई साहब को हटाना पड़ेगा। कब हटेंगे भाई, जब यहाँ पे भी टू ए बन जाएगा तो कॉमन निकल सकता है। इसका मतलब है आपको यहाँ पे x की जगह पे टू ए और t substitute करना पड़ेगा। थोड़ा ओरली चेक करते जैसे प्रीवियस सम्स में चेक किया, x की जगह पे टू ए टी सब्स्टिट्यूट करो, two a two a would come common, बचा कौन, वन माइनस वेरिएबल, जीत गए ना दोस्त। अब x हो गया तो dx is equal to होगा two a into d t, और साथ में रेंज का मैटर भी क्लोज कर लेते हैं। x और t का जीरो से लेके टू ए x का रेंज दिया हुआ है। अब जब x की वैल्यू जीरो होगी तो सब्स्टिट्यूट करके देखिएगा t का वैल्यू भी जीरो होता है। जब x की वैल्यू टू ए होगी, two a two a will get cancelled and you will get your range as to be zero से लेके वन। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो गया ये। अभी सब्स्टिट्यूट करते हैं ब्लू कलर के क्वेश्चन में सब कुछ, तो जीरो से लेके वन हुआ, x की जगह पे I should substitute two a t raise to seven by two, two a minus two a t raise to minus half, और dx की जगह पे आएगा टू ए डी टी। जो जो बाहर निकलता है उसको बाहर लो। सबसे पहले तो two a raise to seven by two is out, इसके साथ साथ एक और टू ए की टर्म भी आउट, जीरो से लेके वन, यहाँ पे t raise to seven by two बना मेरे दोस्त। इनके साथ साथ यहाँ से two a raise to minus half बाहर आएगा, टू ए कॉमन जरूर आता है बट पावर को लेके आता है ना, तो यहाँ पे बचा one minus t raise to minus half और डी टी। चलो कुछ और बाहर निकलता है क्या देखते हैं। यहाँ से two a raise to seven by two, two a और यहाँ पे two a raise to minus half भी तो बाहर निकला, जीरो से लेके one, t raise to seven by two, one minus t raise to minus half और ये हुआ आपका डी टी। एक काम करते हैं पहले टू ए वाला मैटर क्लोज कर लेते सब कुछ, तो देखो आपको समझ में आ चुका होगा। मैं ये डायरेक्टली भी तो लिख सकता हूँ, टू ए रेस टू कितना हो जाएगा seven by two minus one by two कितना होगा six by two, six by two का मतलब है थ्री, थ्री और ये एक मतलब पावर में कितना आया फोर। ये सब जो भी इंडेक्सेस है ये जो है मैंने ऐड कर लिए because base जो है वो इनका कॉमन है। तो seven by two plus one minus one by two किया तो रेस टू फोर हुआ।
अब आएगा मज़ा, यहाँ पे Beta Function डायरेक्ट इंप्लीमेंट होगा, बड़ा भाई आएगा तो सेवन बाई टू का बड़ा भाई मुझे लिखना पड़ेगा प्लस वन वर्जन में, और माइनस हाफ का बड़ा भाई भी मुझे प्लस वन वर्जन में लिखना पड़ेगा। Now just have a look at it दोस्तों, ये हुआ आपका two a raise to four और यहाँ पे बीटा ऑफ आ गया नाइन बाई टू और यहाँ पे आ गया हाफ। आपको चाहिए तो आप इसको और भी सब्स्टिट्यूशन और सिंप्लीफाई कर सकते हो। टू रेस टू फोर आता है sixteen a raise to four, gamma nine by two, gamma half जो कि रूट पाई होता है, आप सबको अब तक पता चल चुका होगा, nine by two plus one by two करोगे तो टेन बाई टू ग्यामा फाइव हो जाएगा। तो you can just simplify this again and again, this a raise to four, gamma nine by two को आप जैसा है वैसे रखिए, ग्यामा हाफ का आंसर आता है आपका रूट पाई, सही है ना, और यहाँ पे आया आपका ग्यामा टेन बाई टू कितना आता है फाइव, जो कि फोर फैक्टोरियल के टर्म में लिख सकते हो। And more you simplify you'll get your answer, जो भी है वो आपको आ जाएगा। I hope the idea behind it is absolutely clear. अब देखते हैं next sum, sum number four. Sum number four में भी आप देख सकते हो रेंज तो जीरो से वन दी है, एक एक्स की टर्म है, एक वन माइनस समथिंग वाली टर्म है, लेकिन वापस वही प्रॉब्लम हुआ है। यहाँ पे जो टर्म है वो सिर्फ वेरिएबल चाहिए था, बल्कि यहाँ पे वैसे ना आते हुए समथिंग रेस टू एन आ रहा है। तो पहला काम जो आप लोग करोगे तो आप लोग पुट करोगे एक्स रेस टू एन को, बोलोगे कि भाई साहब तू थोड़ी देर के लिए टी बन जा, क्योंकि एक्स रेस टू एन हटेगा तभी तो टी आएगा। वन माइनस टी मतलब one minus variable, strategy clear है दोस्त। अब एक्स रेस टू एन अगर टी है तो क्या बता सकते हो, अगर मैं raise to one by n करूं तो ये टी रेस टू कितना दिखाई देगा, वन बाय एन दिखाई देगा। और अगर dx के बारे में बात करूं तो मुझे n x raise to n minus one के हिसाब से मिलेगा, जो अभी अभी देखा हम लोगों ने, one minus n minus one. समझ आया? अब ये जो भी कुछ है dt, ये सारे कैलकुलेशन और इनकी रेंज जो है वो पिक्चर में रहनी चाहिए। तो चलिए देखते x और t, x का रेंज ऑलरेडी जीरो से लेके वन दिया हुआ है, t में क्या चेंजेस आएंगे, जब x की वैल्यू जीरो सब्स्टिट्यूट करोगे तो t भी तो जीरो ही बनेगा, जब x की वैल्यू वन लिखोगे तो t की वैल्यू भी तो one raise to one by n will be equal to one. तो रेंज में तो कोई चेंज फिलहाल तो नहीं दिखाई दे रहा है। चलिए क्यों ना इस ब्लू कलर के सम को अब लिख दे हम लोग अपने हिसाब से, जीरो से लेके वन, x की जगह पे रिप्लेसमेंट होगा t raise to one by n raise to हो जाएगा m, one minus T हो जाएगा और रेस टू पी हो जाएगा दोस्त, और तो और dx की जगह पे one by n t raise to one by n minus कितना हो जाएगा वन और लग जाएगा dt। तो जो जो बाहर निकल सकता है उसको बाहर लो। मेरे हिसाब से तो सिर्फ वन बाय एन की टर्म बाहर निकल रही है जो कि मैं बाहर ले रहा हूँ। जीरो से लेके वन, टी रेस टू ये हो गया एम बाय एन, है ना, ये हो गया t raise to one by n minus one, correct. अब इनके साथ साथ यहाँ पे आया one minus t raise to p और यहाँ पे आया डी टी। तो चलिए सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा बहुत, जीरो से लेके one, this will be t। अब बताइए आपका आंसर यहाँ पे क्या दिखता है, ये सब कुछ तो ऐड होगा तो यहाँ पे आएगा m plus one by n minus one, correct. इन्हीं के साथ साथ आपको यहाँ पे मिल जाएगा one minus t raise to p और यहाँ पे आया डी टी। कुछ कंफ्यूज होने की कोई यहाँ पे ज़रूरत नहीं है मेरे दोस्त, क्योंकि फाइनल आंसर अब आ चुका है because one by n as it is, range भी मैच हो रही है, बीटा में हमेशा बड़े भाई होते हैं, इसका मतलब ये है कि m plus one by n minus one plus one, बड़ा भाई लिखना है इसलिए, और p का भी बड़ा भाई, तो यहाँ पे आएगा p plus one. तो if you simplify this, minus one plus one हट जाएगा, you'll get your answer as to be one by n, beta के साथ आएगा मेरे दोस्त m plus one by n comma p plus one and that's it. ये रहा आपका आंसर जो हम लोगों ने बहुत तरीके से फाइंड आउट किया हुआ है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सम के साथ, काफ़ी ट्रिकी है। इंटीग्रेशन में रेंज दिया है थ्री से लेके सेवन, अंडर रूट में लिखे हुए दो टर्म है, x minus three को भी लिखा है और सेवन माइनस एक्स को भी लिखा है। अब मुझे बताइए, हमें तो सिर्फ x की टर्म चाहिए थी और साथ में कोई वन माइनस वेरिएबल वाला टर्म जनरेट होना चाहिए था, वो नहीं हो रहा है। रेंज में नीचे हमेशा जीरो था तो यहाँ पे तो अजीब सा ही थ्री टू सेवन आ रहा है। अब हम क्या करें, इसके लिए आपको एक ट्रिक यूज करना पड़ेगा जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है। Just have a look at it. अगर आपको इंटीग्रेशन में a से लेके b, मतलब जो लोअर लिमिट है वो x के साथ दिखाई दे रहा है, जो अपर लिमिट है वो आपको x के साथ दिखाई दे रहा है पहले, तो ऐसे कहीं सेटअप में अगर आपको मिले तो ऑलवेज रिमेंबर that आपको क्या सब्स्टिट्यूट करना है। आपको ये जो पहली term x minus a is equal to upper limit minus lower limit into t substitute करना है। मैं बताता हूँ, अगर आपको देख के यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले तो I try कि ये जो है इसको हम लोग रेस्ट टू हाफ हाफ के फॉर्मेट में लिखे, थ्री से लेके seven, x minus three raise to half and seven minus x raise to half, और यहाँ पे लिख देते हैं dx। सही है। अब देखिए सिंपल चीज़ हमें याद रखना है, जब ऐसे सम्स आएंगे तो जो पहली टर्म है x minus three is equal to, just let me know upper limit minus lower limit कितना होता है, seven is the upper limit, three is lower limit, और यहाँ पे हमें चिपकाना है t। This is the standard substitution आपको करना है। वापस आपके दिमाग में आया कहाँ से, क्यों, किस लिए, भाई एम लाइफ में सिर्फ एक है, वन माइनस वेरिएबल की टर्म जनरेट करनी है, और ये जरूर करेगा। Just have a look at the sum, x minus three is equal to हो गया फोर टी, x is equal to कितना हुआ, फोर टी प्लस थ्री हुआ, सही है ना। तो x का सब्स्टिट्यूशन मुझे मिल गया, तो dx का भी substitution four into d t मुझे मिल गया। अब इन्हीं के साथ साथ रेंज को चेंज करना भी बनता है। तो बताइए x का रेंज जो हमें दिया गया है वो है थ्री से लेके सेवन। तो चलिए जब हम लोग x की जगह पे थ्री सब्स्टिट्यूट करेंगे, three three will get cancelled और t की वैल्यू हमें मिलेगी zero. You can just have a look at it, सिर्फ सब्स्टिट्यूट करना है दोस्त। अब जब x की जगह पे सेवन सब्स्टिट्यूट करोगे तो seven minus three would be four, four is equal to four t, यानी कि t की रेंज आई आपकी वन। सो t का रेंज अब पता चल चुका है। क्यों ना अगर ये पता है तो इस ब्लू कलर वाले वर्जन को हम लोग एकदम सही से लिखे और जीरो से लेके वन t में कन्वर्ट करके लिख रहे हैं। x minus three का डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन है मेरे पास, फोर टी रेस्ट टू कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। Seven as it is minus as it is, x का मेरे पास सब्स्टिट्यूशन है मेरे दोस्त, x की जगह पे मैंने लिखना है फोर टी प्लस थ्री। बिल्कुल डरिएगा मत, इस dx की जगह पे आ जाएगा आपका फोर और साथ में आया dt। तो अब देखो जो जो चीज़ें बाहर निकलती है, जैसे फोर रेस टू हाफ जो है वो बाहर आएगा, करेक्ट, उसके साथ ये फोर वाली टर्म भी बाहर आएगी। जीरो से लेके वन बचा, टी रेस टू हाफ है मेरे दोस्त, और यहाँ पे देखिए सात में से तीन चले गए तो चार और माइनस फोर टी आया रेस टू हाफ के साथ, और यहाँ पे बच गया आपका dt। अब एक और चीज़ हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं, you can just have a look at this, किस तरीके से मैं यहाँ पे ये जो फोर रेस टू हाफ है वो जैसे वैसे लिख लेता हूँ, इसके साथ आपकी फोर वाली टर्म है वो भी लिख दी। अब मुझे बताइए ये जो जीरो से लेके वन है और यहाँ पे टी रेस टू हाफ है, इन दोनों में से फोर बाहर आ रहा है, कॉमन आ रहा है, लेकिन पार को लेके आएगा दोस्त, वन माइनस टी और यहाँ पे आया हाफ। देखो वापस ये फोर रेस टू हाफ बाहर आया तो four raise to half into four and again four raise to half अगर कर दिए तो आपको पता चल जाएगा यहाँ पे जीरो से लेके वन टी रेस टू हो गया हाफ और one minus t raise to वापस दिख गया आपको हाफ, करेक्ट। अब मुझे बताओ ये फोर रेस टू हाफ होता है two, four raise to half होता है two, two into two is four, four into four is directly आप इसका आंसर लिख सकते हो सिक्सटीन। और देखो किस तरीके से होशियारी से हम लोगों ने वन माइनस वेरिएबल को फाइनली जनरेट कर ही दिया। देखो आंसर बीटा ऑफ बड़ा भाई कितना थ्री बाई टू और इसका भी बड़ा भाई हाफ का आएगा three by two, and that is nothing but your final answer. Now इसको आप सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, सिक्सटीन एज it is, आप इसको लिख सकते हो gamma three by two gamma three by two upon gamma of three by two plus three by two. आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो, you can simply get your answers accordingly और इजी कर सकते हो। देखो ये सिक्स बाई टू थ्री मतलब ग्यामा थ्री हो जाता है, तो ऊपर सिक्सटीन आया, नीचे आया ग्यामा थ्री, और ये लोगों को भी आप तोड़ ताड़ के लिख सकते हो, एन ग्यामा एन वाला फॉर्मेट जो है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो छोटा भाई ग्यामा छोटा भाई छोटा भाई ग्यामा छोटा भाई, तो ये सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ से आपको सिर्फ मिलेगा फोर, सही है। अब नीचे ग्यामा हाफ को पहले तो रूट पाई लिख देता हूँ, इस ग्यामा हाफ को भी रूट पाई लिख देता हूँ। ये फोर आपका एज it is नीचे आया, टू फैक्टोरियल कैंसिल आउट किया तो सिर्फ टू दिखाई देगा यहाँ पे, and your answer in this case simplified version would be nothing but two pi. आया समझ में? जिस तरीके से ये सम हम लोगों ने किया है उसी तरीके से एक सम आपको ट्राई करना है, प्लीज़ ट्राई कीजिएगा और इसका आंसर आप मुझे आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में भेज सकते हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सम के साथ, sum number seven. Sum number six जो था वो यहाँ पे लिखा हुआ था, आपके लिए होमवर्क था। सम नंबर सेवन में इंटीग्रेशन की रेंज देखो क्या दी है, जीरो से लेके इन्फिनिटी, और एक कोई टर्म न्यूमरेटर में कोई टर्म डिनोमिनेटर में। तो मुझे बताइए ये वन प्लस एक्स और रेंज को देख के आपको याद आनी चाहिए थी, एक और फॉर्मूला बनता था Beta Function का जो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था दोस्तों, beta of m comma n, integration की रेंज मैच हो रही है और वन प्लस एक्स वाला एलिमेंट भी मैच हो रहा है, तो स्किल कहाँ पे लगेगा देखिए सम को हम लोग किस तरीके से लिख सकते हैं। Just have a look at it. मैं पहले तो दोनों टर्म्स को सेपरेट आउट करता हूँ, जैसे x raise to eight upon one plus x raise to twenty four d x minus zero से लेकर इन्फिनिटी वापस x raise to fourteen upon यहाँ पे one plus x raise to twenty four और साथ में लिख सकता हूँ डी एक्स। यहाँ तक तो किसी को कोई डाउट नहीं है। अब मुझे बताइए टर्म्स ही मैच करने हैं तो पहले तो इंटीग्रेशन मैच हो गया, x raise to ये जो एट दिखाई दे रहा है मुझे इसको लिखना है m minus one के फॉर्मेट में, तो मुझे बताइए एट को अगर मुझे लिखना है तो can I write this as to be nine minus one? आप सपोर्ट तो कर रहे हो ना। अब मुझे बताइए यहाँ पे one plus x raise to कितना हुआ, ट्वेंटी फोर हुआ, dx minus zero से लेके infinity x raise to similarly यहाँ पे भी मैं फिफ्टीन माइनस वन लिख सकता हूँ, फोर्टीन को जब लिखना है तो तो मुझे बताइए आपको यहाँ पे one plus x raise to twenty four दिखाई दे रहा है और साथ में दिख गया dx. Now can I say that कि यहाँ पे इस यहाँ पे ये टर्म मुझे एज इन m मिल रही है और यहाँ पे ये टर्म मुझे एज इन m मिल रही है, तो m अगर मुझे मिल गया तो मुझे पता है न्यूमरेटर में अगर m मिल चुका है तो डिनोमिनेटर में मैं इसको यूज कर सकता हूँ, because what I am being asked is m plus n वाला फॉर्मेट में मुझे तोड़ना होगा जो भी वन प्लस एक्स की पावर दी है उसको, तो क्यों ना मैं इसको तोड़ने की पूरी कोशिश करूँ। जीरो से लेके infinity x raise to nine minus one upon one plus x, nine तो है ही मेरे दोस्त, अब ये ट्वेंटी फोर को लिखना है तो मैं नाइन प्लस हम्म फिफ्टीन तो ज़रूर लिख सकता हूँ। आया समझ में किस तरीके से ट्वेंटी फोर को तोड़ा, m match होना चाहिए था, इस हिसाब से मैच भी कर लिया। अब मुझे बताइए ये आने के बाद माइनस साइन दे रहा हूँ, जीरो से लेके infinity x raise to fifteen minus one, तो यहाँ पे भी नीचे फिफ्टीन की टर्म आनी चाहिए थी, तो फिफ्टीन प्लस कितना हो गया मेरे दोस्त नाइन, और यहाँ पे लग गया आपकी dx की सिंपल सी टर्म। समझ में आया? अब लॉजिक अगर मैं देखूं तो देखो मुझे m तो ऑलरेडी मिल चुका है यहाँ पे नाइन और n मुझे मिल चुका है फिफ्टीन, तो मेरा ये फॉर्मूला इस हिसाब से तो रेडी हो चुका है। I can simply write this as to be beta of m comma n के हिसाब से नाइन कॉमा कितना लिख सकता हूँ, fifteen minus sine beta of, अब मुझे ये पता है m है तो n की वैल्यू ऑब्वियस रीजन से मेरी n nine हो गई यहाँ पे, तो this can be written as fifteen comma कितना हो गया nine. Now we all know that ये जो आंसर आया है ये दोनों अगर सब्ट्रैक्ट करने तो ये तो कॉम्पिटिटिव रहता है। You can just have a look at number two वाला फॉर्म जहाँ पे एम एन को आप इंटरचेंज कर सकते हो। So beta of nine comma fifteen minus beta of nine comma fifteen आप इसको लिख सकते हो। कैंसिल आउट कैंसिल आउट हो गया दोस्तों, and the answer that you have got is nothing but zero. आया समझ में? बहुत होशियारी से फॉर्मूला कौन सा यूज़ करना है ये आपको पता होना चाहिए था, तब जाके आपके इसके आंसर जो है वो सही आते। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये वाले पैटर्न के सम जो है वो काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते, सो प्लीज़ याद रखना। जाते अब आज का जो लास्ट सम है उसके लिए ज़ीरो से लेके पाई बाई टू, भाई रेंज को देख के मुझे पता चला मुझे यहाँ पे sine raise to p theta cos raise to q theta का फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा, because range देखिए जीरो से लेके कितना है पाई बाई टू है ना। तो अब मैं इसको किस तरीके से सॉल्व कर सकता हूँ, पहले तो मुझे बताइए जीरो से लेके पाई बाई टू को चुपचाप लिख दिए, क्या आपको पता है यहाँ पे जो दिया है फॉर्मूला वो साइन और कॉस में, तो मैंने तो इन लोगों को इन लोगों को tan theta raise to पहले तो हाफ फॉर्मेट में लिखना चाहिए था। अब जीरो से लेके पाई बाई टू क्या आपको पता है tan can be written as हाँ साइन थीटा अपॉन कितना हो जाएगा कॉस थीटा रेस टू हो जाएगा half, I am sorry d theta, correct है। अब मुझे बताइए ये दोनों टर्म कोई नीचे होना नहीं चाहिए टर्म, because ये दोनों टर्म आपको ऊपर लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं। तो पहले तो मैं ये sine raise to half theta को प्यार से लिख देता हूँ। ये कॉस की टर्म को अगर ऊपर लिखना है तो आपको ये पावर जो है वो माइनस हाफ करना पड़ेगा। समझ में आया मैंने क्या किया? कॉस की टर्म को ऊपर उठाना है तो ये कॉस रेस टू हाफ है कि नहीं, नीचे ऊपर चला गया तो कॉस रेस टू कितना बनेगा, माइनस हाफ बनेगा, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब मुझे बताइए इस फॉर्मूला को अगर मैं कंपेयर करूँ इस फॉर्मूला के साथ तो don't you think so by purely comparing these two formula मुझे p की वैल्यू मिल रही है हाफ और q का वैल्यू मिल रहा है माइनस हाफ। मैंने बस उस फॉर्मूला में अब सब्स्टिट्यूट करना है और मेरा आंसर लेके आना है। तो my answer in this case comes out to be, पहले तो बाहर आया हाफ, उसके बाद आया बीटा, चुपचाप मैंने p की जगह पे हाफ सब्स्टिट्यूट करना है, half plus one by two and then minus half plus one by two. Simple है, p और की q को रिप्लेस कर दिया तो half as it is, beta as it is, three by four हो गया and then this is one by four हो गया। चाहिए तो और सिंप्लीफाई आपको चाहिए तो आप कर सकते हो, that is gamma three by four.
Gamma one by four upon gamma of three by four plus one by four. ये तो नीचे गैमा वन हो गया दोस्त, और कुछ इसी तरीके से आप आपके सम्स को जो है वो सिंप्लीफाई करके फिनिश कर सकते हो। तो देखो ये जो लास्ट के दो सम्स है ये अपने ओरिजिनल फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड नहीं थे, जो हम लोगों ने बाद में सीखे थे, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर वाला एक formula and sine cos cos वाला। इसी तरीके से कुछ और सम्स रहेंगे तो प्लीज़ प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम है related to beta function as well as gamma function, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिए, मैं आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन ज़रूर दे दूंगा। Thank you, thank you so much.
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.